आज मैं आपके साथ शेयर करें हूँ एक किचन स्केल का रिव्यू यह मैं काफी टाइम से इस्तिमाल करें हूँ मैंने इसे आफ लाइन ही पर्चेस किया था पर यह आपको मीशो पर भी अराम से मिल जाएगी मुझे यह 200 की मिली थी और मीशो पर आई थिंग कि यह 210, 220, 240 ऐसे आपको अलग-अलग से मिल जाएगी इसमें मिलता है हम एक instruction manual इसे कैसे यूज करना है और सारी चीज़े इस पर mention की गई है कितना weight आप इस पर रग सकते हो, on-off कैसे करना है, कैसी इसकी setting है, सारी चीज़ें और कुछ इस तरह की है यह machine आप देख सकते हैं मुझे ही न यह थोड़ी सी नाजुक लगती है और बहुत ज्यादा weight रखने के लिए यह मुझे सही नहीं लगती और इसमें आप देख सकते हैं, छोटी वाली दो batteries लगती है और इसमें आप 10 kg तक वजन कर सकते हो, पर मैंने इतना ज्यादा तो नहीं किया, मैंने 5 kg तक इस पर try किया है मुझे थोड़ी सी नाजुक लगती है, मशीन के तूटना जायज से लिए मैंने इसमें बहुत ज्यादा weight नहीं करती चोटे मोटे, उसके लिए काफी अच्छी है, क्युचन में एक weighing machine होना बहुत ज़रूरी है specially अगर आप baking बगएरा करते हो तो आप देख सकते हैं, इसमें on-off बटन दिया हुआ है एक mode का option है और एक tear का, जैसे ही आप इसे on करोगे तो आप देख सकते है, डिस्प्ले पर दिखने लग जाता है फिर उसके बाद अगर आप इस पर कोई bowl बगएरा रखते हो, तो मैं देख सकते हैं, आप एक bottle रखके आपको दिखाया भी है उसके बाद आपको tear का button दबाना है, तो ये वापस से zero पर आ जाएगा, फिर उसके बाद आप चाहो तो इसमें कुछ भी measure कर सकते हो जिसने भी बार आप tear का button इसमें दबाओगे, उतनी बार ये zero पर आ जाता है, उसे on-off करोगे तो वापस से ये आपको reset mode पर आ जाता है और इसमें gram और ounce दोनों के भी option दिये हो है, तो आप अपने according इसकी setting change भी कर सकते हो मेरे kitchen में मुझे ये बहुत काम आता है, किसी भी चीज़ को measure करने के लिए बहुत easy होता है इस तरह की wing machines, तो अगर आप try करना चाहते हैं तो मीशो से भी कर सकते हैं, उस पर ये आपको काफी अच्छे price पर मिल जाएगा दूसरी जगे मैंने दिखा था, पर वहाँ पर इतने कुछ सस्ते नहीं है, मैंने इसे offline purchase किया था, अगर आप चाहो तो offline भी purchase कर सकते हूँ, वहाँ भी आपको ये 200 रुपे के आसपास अराम से मिल जाएगा और इसको मैं 3-4 साल से यूज़ करी हूँ, अभी भी इसकी quality जैसी की बैसी है, बैटरी भी बदलने की मुझे जरूरत नहीं पड़ी, यह बहुत अच्छा है, तो definitely आप इसके साथ जा सकते हूँ, तो यह था मेरा आज का वीडियो, I hope आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो, पसंद है तो please like and share जरूर करें और चैनल को भी subscribe करें, thank you so much for watching,